सुप्रभात बच्चों, कल मैंने आपको पाठ पढ़ाया था निन्यानवे का फेर। कौन सा पाठ पढ़ाया था बच्चों? निन्यानवे का फेर। मैंने आपको बताया था, हमने उस पाठ में पढ़ा था कि कैसे राजा दो गरीब पति पत्नी को देखकर आश्चर्यचकित होता है कि ये इतने से इतने गरीब हैं फिर भी हंसते खेलते रहते हैं और मेरे पास इतना धन होते हुए भी मैं कभी खुश नहीं रहता। तो और फिर अंत में जब उसने उन्होंने अपने मंत्री से पूछा तो उनके मंत्री ने एक उनके कुटिया में निन्यानवे रुपये फेंक कर ये बताया कि जब कि राजा से बोला उन्होंने मंत्री ने कि आप तो इतना धन बनाने की कोशिश में लगे हैं तो आप खुश कैसे रह सकते हैं। जब तक उन गरीब दंपति या गरीब पति पत्नी के पास पैसे नहीं थे तब तक वह अपना जीवन बड़ी ही खुशी से जी रहे थे। और और जैसे ही मैंने उनको पैसे दिए निन्यानवे रुपये, यानी जब मैंने उन्हें निन्यानवे रुपये दिए तो उन्होंने उस निन्यानवे रुपये को सौ रुपये बनाने के लिए दिन रात मेहनत की और इस मेहनत करते वक्त वह अपनी खुशी हंसी भुसी हँसी सब भूल गए। क्या भूल गए? अपनी खुशी हंसना सब भूल गए। क्यों? क्योंकि वो निन्यानवे रुपये को एक रुपये बनाना चाहते थे। तो बच्चों, आज हम उससे संबंधित पुस्तक का कार्य पूर्ण करेंगे। क्या करेंगे? उससे संबंधित पुस्तक का कार्य पूर्ण करेंगे। तो आइए पढ़ते हैं पहला प्रश्न कि सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाओ। यहाँ आपको कुछ प्रश्न दिए गए हैं और नीचे उसके विकल्प भी दिए गए हैं। आपको इन प्रश्नों को पढ़कर उनके सही विकल्प के आगे सही का निशान लगाना है। तो आइए पढ़ते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न क्या है कि राजा और उसका मंत्री कहाँ बैठे हुए थे? क्या है पहला प्रश्न कि राजा और उसका मंत्री कहाँ बैठे हुए थे? और जो विकल्प दिए गए हैं वह है महल की छत पर, महल के बाहर मैदान में, राज राज दरबार। तो हमारे पास क्या क्या विकल्प हैं? हमारे पास हैं कि राजा और उसका मंत्री कहाँ बैठे हुए थे? महल की छत पे, महल के दरबार में या राज दरबार में। तो बच्चों, हमने कहानी की शुरुआत में क्या पढ़ा था कि राजा और उसके मंत्री कहाँ बैठे हुए हैं? बताइए। हमने कहानी की शुरुआत में पढ़ा था कि राजा और उसके मंत्री महल की छत पर बैठे हुए हैं। कहाँ बैठे हुए हैं? महल की छत पर। मंत्री ने राजा से कितने रुपए मांगे? बताइए बच्चों, मंत्री ने राजा से कितने रुपए मांगे थे? हमने पढ़ा था कहानी में कि मंत्री ने राजा से कितने रुपए मांगे, तो मंत्री ने राजा से निन्यानवे रुपए मांगे। कितने रुपए मांगे बच्चों बताइए? मंत्री ने राजा से निन्यानवे रुपए मांगे। कितने मांगे? निन्यानवे रुपए।
अगला प्रश्न पढ़ते हैं कि मंत्री ने रुपयों का क्या किया और हमारे पास विकल्प क्या है? दान कर दिया, मजदूरों की कुटिया में फेंक दिया या उन्हें अपने पास रख लिया। तो बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? तीन विकल्प है हमारे पास इसका। और हमने क्या पढ़ा था कहानी में कि जो मंत्री है उसने उन रुपयों को क्या कर दिया था? उस गरीब मजदूरों की कुटिया के ऊपर फेंक दिया था। तो इसका सही विकल्प क्या होगा? मजदूरों की कुटिया। तो हमें ये जितने भी सही विकल्प हैं उसके आगे राइट का निशान लगाना था। तो हम पहले प्रश्न में किस पे लगाएंगे कि राजा और उसका मंत्री कहाँ बैठे हुए थे? इसका सही विकल्प क्या था? महल की छत पर। तो हम इसके आगे किसका निशान लगाएंगे? सही का निशान लगाएंगे। किसका निशान लगाएंगे? सही का निशान। दूसरा प्रश्न पढ़ते हैं। दूसरा क्या है कि मंत्री ने राजा से कितने रुपए मांगे? तो बताइए, हमने अभी पढ़ा था कि कितने रुपए मांगे और हमारे पास विकल्प क्या थे? नवासी रुपये, निन्यानवे रुपये, दो सौ रुपये। और इसका सही विकल्प क्या था? निन्यानवे रुपये। तो हम निन्यानवे रुपये के आगे किसका निशान लगाएंगे? सही का निशान लगाएंगे। किसका निशान लगाएंगे बच्चों? सही का निशान। अगला पढ़ते हैं कि मंत्री ने रुपयों का क्या किया। तो हमारे पास क्या विकल्प थे? दान कर दिया, उन्हें अपने पास रख लिया, मजदूरों की कुटिया में फेंक दिया। तो क्या कर दिया था? क्या किया था बच्चों? मजदूरों की कुटिया में फेंक दिया था। क्या किया था? मजदूरों की कुटिया में फेंक दिया था। तो हम इसके आगे किसका निशान लगाएंगे? हम इसके आगे सही का निशान लगाएंगे। तो बच्चों, इस प्रकार आपको भी ये प्रश्न करने हैं और साथ में इन्हें याद भी करना है। धन्यवाद।